हेलो गाइस, कैसे हैं? और होप आपको जितने भी मैंने वीडियोस बनाए हुए हैं इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के रिगार्डिंग वो काफ़ी अच्छे लगे होंगे। अगर आपने अभी तक एसी सर्किट्स और मैग्नेटिक सर्किट्स के वीडियो नहीं देखे हुए हैं तो प्लीज़ प्लेलिस्ट में जाकर आप magnetic circuit और एसी सर्किट के वीडियो वहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं top ten numericals in basic electrical. Basic electrical में जो भी प्रीवियस ईयर्स में जो भी क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो पूछे हुए हैं उनको मैं यहाँ डिस्कस करने वाला हूँ। टॉप टेन numerical हैं और इनके एग्ज़ाम में आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा रहती है, तो प्लीज़ इसको लास्ट तक देखिएगा। और पूरे टेन क्वेश्चंस को मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है और इसमें जो भी कंसेप्ट्स लग रहे हैं वो सारे के सारे मैंने यहाँ पर बताए हुए हैं। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं पहले numerical से। तो यहाँ पर पहला numerical जो है, पहले numerical में क्या कहा गया है, सबसे पहले डेटा पढ़ते हैं कि यहाँ पर एक कोई कॉइल है, उस कॉइल में नंबर ऑफ़ टर्न्स जो दिए हुए हैं वो टेन दिए हुए हैं, यानी एन की वैल्यू टेन दी हुई है। और इसमें जो करंट फ्लो हो रही है वो फाइव एम्पियर की है, आई बराबर फाइव एम्पियर है। अब इसमें पूछा है इंडक्टेंस की वैल्यू कितनी है, एल बराबर कितना दिया हुआ है, और साथ ही साथ कह रहा है flux is one milli weber. एक चीज़ ध्यान रखिएगा, यहाँ पर फ्लक्स की जो यूनिट होती है वो वेबर होती है, लेकिन यहाँ पर देखिएगा वेबर से पहले स्मॉल एम का इस्तेमाल किया हुआ है। स्मॉल एम का जो होता है मतलब वो मिली होता है और मिली का मतलब होता है ten to the power minus three. तो ये सब चीज़ें काफ़ी ध्यान देने वाली होती हैं। तो इस numerical में फ्लक्स की वैल्यू वन मिली वेबर दे रखी है, यानी ten to power minus three weber है। नंबर ऑफ टर्न्स जो है वो टेन है, करंट जो है वो वो फाइव एम्पियर है। अब अगर आपने magnetic circuit का वीडियो देखा हुआ है तो वहाँ पर मैंने इंडक्टेंस का एक फॉर्मूला बताया था, एल बराबर एन फाई अपॉन आई। तो यहाँ पर बस कुछ नहीं करना है, वैल्यूज़ पुट कर देनी है। एन की वैल्यू यहाँ पर पुट कर देनी है, फाई की वैल्यू यहाँ पर पुट कर देनी है और करंट की वैल्यू यहाँ पर पुट कर देनी है। जो आंसर आएगा वो हेनरी में आएगा। Two into ten to power minus three henry को हम टू मिली हेनरी लिख सकते हैं। फर्स्ट numerical था, काफ़ी आसान था। अगला numerical जो है वो भी magnetic circuit से ही है। magnetic circuit में फैराडे लॉ पे पूछा हुआ है क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या है मैं रीड कर देता हूँ। क्वेश्चन ये है कि एक टेन टर्न्स की कॉइल है, टेन टर्न्स की कॉइल का मतलब हो गया एन बराबर टेन दिया हुआ है, और यहाँ पर कह रहा है फ्लक्स जो है वो चेंज हो रहा है। फ्लक्स चेंज की वैल्यू कितनी दे रखी है, पाँच मिली वेबर। अगेन यहाँ वेबर नहीं है, मिली है। पाँच मिली वेबर का फ्लक्स का चेंज हो रहा है और कितने टाइम में चेंज हो रहा है, दो सेकेंड में चेंज हो रहा है। तो पूछ रहा है इसमें इंड्यूस्ड ईएमएफ कितना है। सबसे पहले तो मैं फॉर्मूले की बात करता हूँ। ई बराबर यहाँ पर होता है N D phi by D T के बराबर होता है। ई बराबर N d phi by d t होता है। यहाँ पर एन जो होता है नंबर ऑफ टर्न्स होते हैं और डी फाई का मतलब ये होता है फ्लक्स का कितना चेंज हो रहा है और डी टी का मतलब ये हो रहा है टाइम का कितना चेंज हो रहा है। ये हमारा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर नंबर ऑफ टर्न्स जो दे रखे हैं वो टेन टर्न्स दे रखे हैं। यहाँ पर फ्लक्स का चेंज जो दे रखा है वो कितने मिली वेबर का है, पाँच मिली वेबर का है। और जो टाइम का चेंज दे रखा है वो कितने सेकंड में दे रखा है, दो सेकंड में दे रखा है। बस कुछ नहीं, आपको वैल्यू यहाँ पर पुट कर देनी है। एन बराबर टेन पुट करना है, फाइव फ्लक्स का चेंज पाँच मिली वेबर का है, टेन पावर माइनस थ्री हो जाएगा और टाइम जो हो जाएगा वो दो सेकंड के बराबर आ जाएगा। तो आंसर यहाँ से आ जाएगा twenty five into ten to power minus three volt, या इसको पच्चीस मिली वोल्ट भी लिख सकते हैं यहाँ पर। होप आपको ये समझ में आ गया होगा numerical. अगला numerical बहुत ही आसान numerical है। जैसे हम लोग रेजिस्टेंस में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस की वैल्यू निकाला करते थे, वैसे ही इंडक्टेंस में इक्विवेलेंट वैल्यू निकालने को पूछ सकता है एग्जाम में। तो यहाँ पर देखिएगा, ये जो दो इंडक्टर हैं ये साफ-साफ आपको दिख रहे हैं, पैरेलल में लगे हुए हैं, चार हेनरी और चार हेनरी के। और आपको पता है पैरेलल कॉम्बिनेशन का जो फॉर्मूला होता है वो वन अपॉन एल इक्विवेलेंट बराबर one upon L one plus one upon L two बराबर होता है, उसी को लगाया है यहाँ पर। तो एल बराबर यहाँ से दो हेनरी के बराबर आ गया, यानी कि इन दोनों की जगह पर हम यहाँ पर दो हेनरी का इंडक्टेंस यहाँ पर लगा सकते हैं। तो बस सर्किट को फिर से रीड्रॉ कर लिया, दो दो और ये एक किस में आ जाएंगे, सीरीज में आ जाएंगे। तो answer L one plus L two plus L three यानी कि फाइव हेनरी के बराबर है। बहुत ही आसान numerical है ये, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये कह रहा है कि एक कोई कैपेसिटिव सर्किट है। अब ये कैपेसिटिव सर्किट क्या होता है? कैपेसिटिव सर्किट वो सर्किट होता है जिसमें केवल केवल कैपेसिटर लगा होता है। और इसमें देखिए सप्लाई दे रखी है कितने वोल्ट की, 200 वोल्ट की एसी सप्लाई दे रखी है और कैपेसिटेंस की वैल्यू दो माइक्रोफैरेड दे रखी है। माइक्रो का मतलब ten to power minus six होता है। इस क्वेश्चन में पूछ रहा है what is the value of current. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। इसका सबसे पहले डायग्राम बना लेते हैं। अब आपको पता होगा प्रीवियसली मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है, आई बराबर जो होता है वो we upon Z होता है। और डिफरेंट डिफरेंट सर्किट के इम्पीडेंस कितने कितने होते हैं ये मैंने प्रीवियसली वीडियो लेक्चर में बताया हुआ है कि डिफरेंट सर्किट्स के इम्पीडेंस कितने होते हैं, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर जो सर्किट है वो कैपेसिटिव सर्किट है। कैपेसिटिव सर्किट का जो Z होता है वो होता है वन अपॉन ओमेगा सी के बराबर और ओमेगा सी बराबर होता है टू पाई एफ सी के बराबर। अब यहाँ पर फ्रिक्वेंसी जो दे रखी है वो आपकी फिफ्टी हर्ट्ज दे रखी है और सी की वैल्यू दे रखी है दो माइक्रोफैरेड दे रखी है, उसको हमने यहाँ पर पुट कर दिया। तो Z बराबर जब हम निकालेंगे तो one five nine two point three five ohm के बराबर आ जाएगा। बस इसके बाद कुछ नहीं करना है, वैल्यू पुट कर देनी है। आई बराबर होता है we upon Z, जो सप्लाई है वो 200 वोल्ट की दे रखी है और Z की वैल्यू अभी आपने निकाली है यहाँ पर one five nine two point three five, तो आंसर आ जाएगा point one two five एम्पियर के बराबर। बहुत ही सिंपल numerical था, जैसा कि आप देख सकते हैं। अगला numerical काफ़ी इंपॉर्टेंट numerical है, ये मैंने अपने वीडियो लेक्चर्स में भी डिस्कस किया हुआ था। क्वेश्चन क्या है, आरएल सर्किट का है। आरएल सर्किट में कह रहा है कि एक 230 वोल्ट और 50 हर्ट्ज़ की सप्लाई हमने लगाई हुई है, जिसमें आर और एल की वैल्यू यहाँ पर गिवन है। आर की वैल्यू 2 ओम है और एल की वैल्यू दे रखी है 20 मिली हेनरी दे रखी है। क्वेश्चन पूछ रहा है कि करंट और पावर फैक्टर की वैल्यू कितनी है। तो यहाँ पर सबसे पहले तो हम देखते हैं इसमें फॉर्मूला कौन सा लगेगा। I current की वैल्यू अगर हम निकालेंगे तो हमको पता है करंट I बराबर कितना होता है we upon Z के। तो सप्लाई तो यहाँ पर पता है हमको 230 वोल्ट की यहाँ पर सप्लाई दी है। देखिए 200 आई बराबर यहाँ पर फॉर्मूला लगेगा आई बराबर we upon Z. अब सप्लाई तो यहाँ पर पता है 230 वोल्ट की है, लेकिन Z हमको नहीं पता है, Z निकालना पड़ेगा। अब आपको अच्छी तरह से पता है कि आरएल सर्किट में जो Z होता है वो किसके बराबर होता है, under root R square plus XL square के बराबर होता है, और XL जो होता है वो आपका ओमेगा एल के बराबर होता है। तो सबसे पहले तो XL की वैल्यू निकाली जाए तो XL बराबर होता है omega L two pi F L, frequency यहाँ पर 50 हर्ट्ज दे रखी है और एल की वैल्यू दे रखी है 20 milli henry, ten power minus three से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ से XL बराबर आ जाएगा 6.28 ओम। तो यहाँ पर क्या है, फिर उसके बाद रेजिस्टेंस की वैल्यू दे रखी है 2 ओम, यहाँ पर रेजिस्टेंस की वैल्यू रख देंगे और एक्सएल की वैल्यू अभी आपने थोड़ी देर पहले निकाली है 6.2 ओम, तो इसको यहाँ पर पुट कर देंगे और रेजिस्टेंस की वैल्यू 2 ओम यहाँ पर पुट कर देंगे तो यहाँ से Z की वैल्यू आ जाएगी 6.6 ओम के बराबर आ जाएगा। अब आपको अच्छी तरह से पता है I बराबर होता है V upon Z, V बराबर 230, Z बराबर अभी निकाला है तो आंसर 34.84 एम्पियर आ जाएगा। पावर फैक्टर आपको अच्छी तरह से पता है, कॉस फाई बराबर आर अपॉन जेड, जो पावर फैक्टर की वैल्यू होती है वो आर अपॉन जेड के बराबर होती है। आर यहाँ पर 2 दिया हुआ है, जेड 6.6 निकाला है तो आंसर 0.3 आ जाएगा। अब यहाँ पर लैग क्यों इस्तेमाल किया हुआ है, क्योंकि यहाँ पर मैंने बताया था कि अगर सर्किट में कहीं पर भी इंडक्टर लगा हुआ है तो हमेशा और हमेशा जो पावर फैक्टर होता है वो लैगिंग होता है। ठीक है, अगले numerical की हम लोग बात करते हैं। अगला numerical जो है वो क्वेश्चन नंबर 6 है, ये फेजर डायग्राम पे बेस्ड है। अगर आपने लास्ट टाइम पर पावर फैक्टर वाला वीडियो नहीं देखा हुआ है तो प्लीज़ उसको एक बार देख लीजिएगा, उसके बाद ये numerical करिएगा, आपको बहुत ही अच्छे समझ में आएगा। यहाँ पर देखिएगा करंट और वोल्टेज की इक्वेशंस दे रखी हैं। वोल्टेज बराबर दे रखा है 200 साइन 100 पाई टी दे रखा है, करंट I बराबर दे रखा है 100 sine 100 pi T minus sixty degree. Question में पूछ रहा है एक्टिव पावर क्या है, रिएक्टिव पावर क्या है और पावर फैक्टर क्या है इस सर्किट का। तो सबसे पहले तो ये देखिएगा वोल्टेज की इक्वेशन 200 साइन 100 पाई टी दे रखा है और आई बराबर 100 sine 100 pi T minus sixty degree दे रखा है। तो जरा हम स्टैंडर्ड इक्वेशन से अगर हम इसको मैच कराएँगे तो V बराबर V M sine omega T लिख दिया और आई बराबर हमने लिख दिया I M sine omega T minus sixty degree. इस तरह से हमने स्टैंडर्ड इक्वेशन से मैच कराया।
ठीक है, तो यहाँ पर अगर मैं इसका फेज़र बनाऊंगा तो मैंने बताया था फेज़र कैसे बनाया जाता है। सबसे पहले वोल्टेज का फेज़र बनाया जाता है और वोल्टेज का फेज़र बनाने के बाद करंट का एंगल देखते हैं हम लोग। तो यहाँ पर करंट के एंगल में कितने डिग्री लिखा हुआ है, माइनस का सिक्सटी डिग्री लिखा हुआ है। माइनस का सिक्सटी का मतलब करंट जो है यहाँ पर वो पीछे है, कितने डिग्री, सिक्सटी डिग्री। मैं फिर से बता दे रहा हूँ, यहाँ पर करंट के साथ माइनस सिक्सटी डिग्री का एंगल है, इसका मतलब ये है करंट जो है वो वोल्टेज से पीछे चल रही है। कितना पीछे है, सिक्सटी डिग्री पीछे है। तो अब इस फेज़र की हेल्प से हम आंसर निकाल सकते हैं। एक्टिव पावर का फॉर्मूला होता है P बराबर V M I M by two into cos phi, where phi जो होता है वो वोल्टेज और करंट के बीच का एंगल होता है, जो कि 60 डिग्री यहाँ पर दिया हुआ है। और वी एम आई एम की वैल्यू हम लोग यहाँ पर स्टैंडर्ड इक्वेशन से मैच करा के लिख सकते हैं। ये देखिए वी एम की वैल्यू 200 दी हुई है और I am की वैल्यू कितनी दे रखी है, 100 दे रखी है। तो वी एम आई एम की वैल्यू यहाँ पर जब हम पुट कर देंगे तो आंसर आ जाएगा 5000 वॉट. 5000 what को हम लिख सकते हैं 5 किलो वॉट्स। अगला पार्ट हमारा है रिएक्टिव पावर। रिएक्टिव पावर बराबर होता है V M I M by two into sine phi, और यहाँ पर फाई की वैल्यू अभी आपने ऊपर फेजर में देखी कितने डिग्री है, 60 डिग्री है। बस वैल्यू पुट कर देनी है। वी एम बराबर 200 है, I am बराबर 100 है, वैल्यू पुट करेंगे तो ये आ जाएगा ten to the power four into root three by two. Solve करेंगे तो आंसर आ जाएगा एट सिक्स जीरो वार्स। जो रिएक्टिव पावर का जो यूनिट होती है वो किसके बराबर होती है, वार्स के बराबर होती है। अगला जो यहाँ पर एक्टिव पावर, रिएक्टिव पावर, अब यहाँ पर बात करते हैं पावर फैक्टर की। पावर फैक्टर यहाँ पर कितना होगा, पावर फैक्टर क्या होता है, पावर फैक्टर की मैंने डेफिनेशन बताई थी कि वोल्टेज और करंट के बीच का आपको क्या देखना है, एंगल देखना है। तो ये वोल्टेज है, ये करंट है, इसके बीच का एंगल कितने डिग्री है, 60 डिग्री है। और पावर फैक्टर क्या होता है, पावर फैक्टर बराबर के, पावर फैक्टर बराबर होता है कॉज वोल्टेज और करंट के बीच का एंगल, यानी कितना आ जाएगा, 60 डिग्री आ जाएगा और आंसर आ जाएगा 0.5। अब देखिए यहाँ पर करंट क्या है, पीछे चल रही है, तो आंसर आ जाएगा लैगिंग। ठीक है, तो आगे चलते हैं इसी क्रम में क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जा सकता है। क्वेश्चन ये कह रहा है कि एक एसी सर्किट में वोल्टेज और करंट की अगेन इक्वेशन दे रखी है और आपसे कह रहा है कि एंगुलर फ्रिक्वेंसी कितनी होगी, फ्रीक्वेंसी कितनी होगी, आरएमएस वैल्यू कितनी होगी, टाइम पीरियड कितना होगा, फॉर्म फैक्टर और पीक फैक्टर कितना होगा। तो यहाँ पर सबसे पहले तो हम स्टैंडर्ड इक्वेशन से ज़रा इसको कंपेयर करा लेते हैं। स्टैंडर्ड इक्वेशन दे रखी है V बराबर V M sine omega T होती है और यहाँ पर वोल्टेज की जो इक्वेशन दे रखी है वो 100 साइन 100 पाई टी दे रखी है। तो इसको अगर हम कंपेयर कराएंगे तो यहाँ पर ओमेगा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ओमेगा बराबर 100 पाई के बराबर आ जाएगा। तो ओमेगा बराबर 100 पाई यानी कि यहाँ पर 103.14, तो यहाँ पर 314 रेडियन पर सेकंड आ जाएगा। दूसरे पार्ट में ओमेगा बराबर कितना होता है, 2 पाई इंटू एफ के बराबर होता है। तो यहाँ से एफ की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ओमेगा अपॉन टू पाई। जब सॉल्व करेंगे तो आंसर आ जाएगा 50 हर्ट्स के बराबर आ जाएगा।
फिर उसके बाद वोल्टेज की आरएमएस वैल्यू पूछ रहा है। वोल्टेज की आरएमएस वैल्यू होती है V M by root two, इसका डेरिवेशन भी मैंने करवाया हुआ था। और वी एम की वैल्यू यहाँ पर अगर हम कंपेयर कराएंगे तो कितनी आ जाएगी, हंड्रेड के बराबर आ जाएगी। तो यहाँ पर वैल्यू पुट कर देंगे hundred by root two, answer आ जाएगा सेवेंटी पॉइंट सेवन वोल्ट्स आ जाएगा। आवर्तकाल यानी कि जो कैपिटल टी होता है टाइम पीरियड, वो होता है टू पाई अपॉन ओमेगा के बराबर। टू पाई को टू पाई लिखा रहने देंगे और ओमेगा बराबर अभी हमने ऊपर निकाला था हंड्रेड पाई, तो यहाँ से आंसर आ जाएगा वन अपॉन फिफ्टी सेकेंड। इसको आप सॉल्व भी कर सकते हैं तो जीरो पॉइंट जीरो टू इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, अब प्रीवियसली मैंने बताया हुआ है कि फॉर्म फैक्टर क्या होता है। फॉर्म फैक्टर बराबर होता है R M S value upon average value. R M S value अभी आपने निकाला है सेवेंटी पॉइंट सेवन, ऊपर अभी निकाली थी आर एम एस वैल्यू। और एवरेज वैल्यू क्या होती है, two by pi into V M. यहाँ पर वी एवरेज की वैल्यू अगर हम लिखेंगे, ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है वी एवरेज की वैल्यू जो होती है वो कितनी होती है, two upon pi into V M. इसका मैंने ऑलरेडी डेरिवेशन भी प्री, प्रीवियस जो मैंने वीडियो लेक्चर दिया था उसमें करवाया हुआ है। तो यहाँ पर टू अपॉन पाई इंटू क्या आ जाएगा, हंड्रेड आ जाएगा, क्योंकि वी एम की वैल्यू कितनी है यहाँ पर हंड्रेड दी हुई है, तो आंसर वन पॉइंट वन वन आ जाएगा। इसी तरह से पीक फैक्टर की वैल्यू निकालेंगे। पीक फैक्टर जो होती है वो होती है maximum value upon R M S value. तो मैक्सिमम वैल्यू कितनी है, हंड्रेड है, और आर एम एस वैल्यू कितनी है, सेवेंटी पॉइंट सेवन है, तो यहाँ वन पॉइंट फोर वन फोर। एक चीज़ और मैं बता दूं, मैंने वीडियो लेक्चर में भी बताया था आपको कि न्यूमेरिकल डेटा कुछ भी दिया हो उससे मतलब नहीं होता है। फॉर्म फैक्टर की वैल्यू हमेशा वन पॉइंट वन वन और पीक फैक्टर की वैल्यू हमेशा वन पॉइंट फोर वन फोर, ये फिक्स्ड है और इसकी वैल्यू साइनोसॉइडल करंट के लिए हमेशा और हमेशा यही आती है। फिर उसके बाद आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट मैंने वीडियो लेक्चर में भी डिस्कस किया हुआ था। क्वेश्चन नंबर एट ये कह रहा है कि एक साइनोसॉइडल करंट की मैक्सिमम वैल्यू जो दिया, अधिकतम मान जो दिया हुआ है वो कितना है, हंड्रेड एम्पियर है, और इसकी फ्रीक्वेंसी हंड्रेड हर्ट्ज है। ध्यान देखिएगा फिफ्टी नहीं है यहाँ पर। What is the equation, इसका समीकरण निकालना है, और what is the value at omega T बराबर फोर पाई बाई थ्री पर इसकी वैल्यू हमको बतानी है। अब हमको अच्छी तरह से पता है कि स्टैंडर्ड इक्वेशन क्या होती है, आई बराबर I am sine omega T होती है स्टैंडर्ड इक्वेशन, और I am maximum value कितनी दे रखी है, हंड्रेड, यानी I am बराबर हंड्रेड यहाँ पर दे रखा है क्वेश्चन में। ये देखिएगा क्वेश्चन में मैक्सिमम वैल्यू जो दे रखी है वो कितनी है, हंड्रेड एम्पियर, यानी I am बराबर कितना है, हंड्रेड एम्पियर यहाँ पर इन्होंने दे रखा है। अब ओमेगा की वैल्यू हमको निकालनी पड़ेगी, ओमेगा बराबर होता है टू पाई एफ, और एफ यहाँ पर हंड्रेड दिया हुआ है, तो यहाँ पर six twenty eight radian per second. Standard equation होती है आई बराबर I am sine omega T होती है, तो यहाँ पर पुट कर देंगे तो यहाँ पर इक्वेशन करंट का आ जाएगा hundred sine six twenty eight into T के बराबर आ जाएगा इक्वेशन।
साइनोसाइडल वेव की। अब यहाँ पर आपसे क्वेश्चन पूछा हुआ है कि ओमेगा टी बराबर पाई बाई थ्री पर इसकी वैल्यू कितनी होगी, तो पहले तो यहाँ पर इक्वेशन I बराबर I am sine omega T हम मान के चल रहे हैं, और I am बराबर यहाँ पर कितना है हंड्रेड, तो हंड्रेड साइन ओमेगा टी, और ओमेगा टी बराबर यहाँ पर कितना पुट कर देना है four pi by three. Four pi by three का मतलब होता है दो सौ चालीस डिग्री। जब आप यहाँ पर पुट करेंगे तो आंसर आ जाएगा minus fifty into root three ampere. ठीक है, बहुत ही सिंपल न्यूमेरिकल था ये। अब ये क्वेश्चन काफ़ी एग्जामों में पूछा हुआ है, प्रीवियसली काफ़ी बार आया हुआ है कि अगर तीन रेजिस्टेंस जो हैं वो दस ओम, पाँच ओम और दो ओम, ये किस में लगे हुए हैं, डेल्टा में लगे हुए हैं, तो इसका स्टार आपको बनाकर दिखाना है। तो मैं फॉर्मूला एक बार बता देता हूँ। सपोज that आपका आर वन, are to और आर थ्री ये तीनों डेल्टा में लगे हुए हैं और आपको स्टार की वैल्यू निकालनी है। तो इसके अंदर जो बना हुआ है, डेल्टा के अंदर देखिएगा जो बना हुआ है वो क्या बना हुआ है, स्टार बना हुआ है। मान लेते हैं उसकी value R X, R Y और आर जेड है। तो यहाँ पर आर एक्स की वैल्यू का फॉर्मूला कैसे निकालते हैं, देखिएगा आर एक्स पे अगर हम फोकस करेंगे तो आर एक्स के अगल बगल कौन से रेजिस्टेंस हैं, आर वन और are to हैं, तो हम लिखेंगे इस तरह से R one R two upon R one plus R two plus R three लिखेंगे। इसी तरह से जब हम आर वाई की वैल्यू लिखेंगे तो आर वाई के बगल में कौन से रेजिस्टेंस हैं, are to है और आर थ्री है, तो यहाँ पर लिखेंगे R two R three upon R one plus R two plus R three, R Y की वैल्यू हो जाएगी। और आर जेड की वैल्यू निकालेंगे जब, तो आर जेड के आसपास देखिएगा कौन से रेजिस्टेंस है, आर वन है और आर थ्री है, तो R one R three upon R one plus R two plus R three, तो यहाँ पर आर जेड की वैल्यू आ जाएगी। बस कुछ नहीं है, आर वन, आर वन बराबर यहाँ पर मान लेते हैं दस ओम है, are to बराबर पाँच ओम है, आर थ्री बराबर दो ओम है। बस यहाँ पर वैल्यू पुट कर देनी है आपको इन फॉर्मूलों में, तो आर एक्स बराबर टू पॉइंट नाइन फोर आ जाएगा, आर वाई बराबर पॉइंट फाइव एट आ जाएगा और आर जेड बराबर वन पॉइंट वन सेवन ओम आ जाएगा। बस केवल वैल्यू यहाँ पर पुट कर देना है। तो ये जो R X, R Y, R Z आएंगे ये हमारे स्टार में आएंगे। Last question but not the least, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और हर यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम में ये पूछा गया है कि थेवेनिन सर्किट बनाना। थेवेनिन सर्किट के लिए मैंने बताया था कि वी टी एच और आर टी एच की आवश्यकता होती है। तो यहाँ पर वी टी एच और आर टी एच निकालने के कुछ स्टेप्स होते हैं, वो क्या होते हैं। क्वेश्चन सबसे पहले तो ये देखना होता है कि जो थेवेनिन बनाना है वो किसके अक्रॉस बनाना है। यहाँ पर थेवेनिन बनाना है ए बी के अक्रॉस, तो ए बी के अक्रॉस जो लगा हुआ है वो कितने ओम लगा हुआ है, दस ओम। तो किसी भी थेवेनिन सर्किट को बनाने के लिए अगर हम वी टी एच निकाल रहे हैं तो वी टी एच निकालने का सबसे पहला स्टेप ये होता है कि जो भी ए बी टर्मिनल्स के अक्रॉस रजिस्टर लगाओ उसको ओपन सर्किट कर दो। ओपन सर्किट का मतलब इसको रिमूव कर दो। तो जब हम इसको रिमूव कर देंगे तो हमारा सर्किट कुछ इस तरह से बन के आ जाएगा, यहाँ से दस ओम गायब हो जाएगा। अब एक चीज़ और करनी होती है कि सबसे पहले यहाँ पर ए बी के अक्रॉस आपको पोलैरिटी को मेंशन करना होता है। ए वाले को पॉजिटिव मान लो, बी वाले को नेगेटिव, और यहाँ पर मान लो कितना वोल्टेज है, वी टी एच है, और यहाँ पर ओपन सर्किट है तो यहाँ पर जो करंट हो जाएगी वो आपकी कितनी आ जाएगी, ज़ीरो के बराबर आ जाएगी।
क्योंकि ओपन सर्किट है इसलिए यहाँ पर करंट क्या होगी, ज़ीरो होगी। अब केवल और केवल करंट, अब सपोज that यहाँ पर करंट मान लेते हैं कितने एम्पियर है, आई एम्पियर है। अब यहाँ पर करंट जो है वो कुछ नहीं है, आई बराबर ज़ीरो है, तो यहाँ पर पूरी की पूरी करंट जो फ्लो होगी वो इस वाले लूप में इस तरह से करके यहाँ पर फ्लो होगी, आगे कोई करंट ही नहीं जाएगी। सोचने वाली बात है कि अगर यहाँ पर I current है, यहाँ पर भी I current है और यहाँ पर कोई करंट जा नहीं रही है क्योंकि आई बराबर ज़ीरो है, तो ये वाली करंट यहीं पर तो घूम के आएगी, ठीक है। फिर उसके बाद करंट के अकॉर्डिंग हम क्या करेंगे, पोलैरिटी बना लेंगे, इस तरह से सारी पोलैरिटी बना ली। फिर उसके बाद हम केवीएल लगाएंगे लूप नंबर वन में। यहाँ पर जो आपका लूप नंबर वन है इसमें हम केवीएल लगाएंगे, तो यहाँ पर वोल्टेज ड्रॉप और वोल्टेज राइज का जो सम होगा वो आपस में बराबर होगा। अब देखते हैं लूप में घूम के, सबसे पहले हम क्या करेंगे, पॉजिटिव से यहाँ पर देखिए इस लूप में जब हम इस तरह से घूम रहे हैं तो पॉजिटिव से नेगेटिव जा रहे हैं, तो ये हो जाएगा वन इंटू I drop हो जाएगा। फिर उसके बाद, अ, फिर पॉजिटिव से नेगेटिव जा रहे हैं, ये टू इंटू आई आ जाएगा। फिर पॉजिटिव से नेगेटिव जा रहे हैं, ये भी ड्रॉप है, तो ये टू के बराबर आ जाएगा। और जब हम घूम के इस तरह से जाएंगे तो नेगेटिव से पॉजिटिव, तो ये फाइव आ जाएगा, राइस के बराबर आ जाएगा, यहाँ से आई बराबर वन एम्पियर आ जाएगा। अब हम क्या करेंगे, ये वी टी एच हमको निकालना है, तो केवल ये वाले लूप का हम क्या करेंगे, डायग्राम बनाएंगे यहाँ पर। तो इस वाले लूप में जब हम डायग्राम बनाएंगे तो आई बराबर आपका निकल के आ चुका है वन एम्पियर, और ये सारी की सारी चीज़ें इस तरह से हैं। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, यहाँ पर जो करंट है वो क्या है, ज़ीरो है। फोर ओम के अक्रॉस जो करंट है वो पहले ही मैंने मान लिया था ज़ीरो, क्योंकि ओपन सर्किट है, तो यहाँ पर कोई भी वोल्टेज नहीं होगा। तो अब इस वाले लूप में जब हम घूमेंगे फिर से वही होगा, वोल्टेज ड्रॉप बराबर किसके बराबर हो जाएगा, वोल्टेज राइज के बराबर आ जाएगा। तो यहाँ पर वोल्टेज ड्रॉप बराबर वोल्टेज राइज, तो पॉजिटिव से नेगेटिव जाएंगे तो वी टी एच आ जाएगा, नेगेटिव से पॉजिटिव जाएंगे तो राइज आ जाएगा टू वोल्ट, इसको मैंने इधर लिख दिया है। और फिर उसके बाद नेगेटिव से पॉजिटिव जाएंगे तो टू इंटू वन इसके बराबर आ जाएगा, तो ये किसके बराबर आ जाएगा, फोर वोल्ट। हमने इसका क्यों नहीं इंक्लूड किया हुआ है, इसको इसलिए नहीं इंक्लूड किया हुआ है क्योंकि यहाँ पर करंट ज़ीरो है, करंट ज़ीरो यानी वोल्टेज की वैल्यू भी क्या होगी, ज़ीरो होगी। सिंपल सी बात है, वी टी एच बराबर यहाँ से आ गया है आपका फोर वोल्ट के बराबर आ गया है। Calculation of the R T H कैसे करेंगे, कैलकुलेशन ऑफ आर टी एच के लिए सबसे पहले तो हम क्या करते हैं, जितना भी वोल्टेज सोर्स है उसको शॉर्ट सर्किट कर देते हैं और करंट सोर्स को ओपन सर्किट कर देते हैं अक्रॉस ए बी, ए बी के अक्रॉस। तो यहाँ पर देखिएगा इस वाले डायग्राम में, ये जो डायग्राम है आपका, इसमें इस वाले को हम शॉर्ट कर देंगे यहाँ पर, इस वाले वोल्टेज सोर्स को भी क्या कर देंगे, शॉर्ट कर देंगे। तो जब शॉर्ट कर देंगे तो हमारा डायग्राम कुछ इस तरह से यहाँ पर बनकर आ जाएगा, ठीक है। अब इसमें ये हमारा यहाँ पर हमको किसकी वैल्यू निकालनी है, आर टी एच की वैल्यू निकालनी है। अब एक चीज़ सोचिए, सीरीज़ पैरेलल कैसे पहचानेंगे, मान लेते हैं यहाँ पर करंट I है। अब इस करंट I को इस पॉइंट पर दो रास्ते दिख रहे हैं, एक तो I one रास्ता दिख रहा है और दूसरा कौन सा रास्ता दिख रहा है, आई टू रास्ता दिख रहा है। तो यानी कि गारंटीड है कि ये जो वन और टू ओम है ये आपस में किस में है, पैरेलल में है। तो वन और टू का जब हम पैरेलल कॉम्बिनेशन निकालेंगे तो ये आ जाएगा दो बटे तीन ओम यानी कि पॉइंट सिक्स सेवन ओम। बस कुछ नहीं करना है, इसकी जगह पर हमको पॉइंट सिक्स सेवन लगा देना है, ठीक है। तो यहाँ से फोर और पॉइंट सिक्स सेवन जो आ जाएगा आंसर फोर पॉइंट सिक्स सेवन, ये आर टी एच की वैल्यू आ जाएगी। और V T H R T H का जो डायग्राम होता है वो कुछ ऐसा होता है, ये दोनों सीरीज़ में होते हैं। वी टी एच की value four volt, R T H की वैल्यू फोर पॉइंट सिक्स सेवन, यही हमारा थेवेनिन सर्किट बनकर आ जाएगा। होप आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा हुआ है, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए और लाइक करिए। अगर आपको किसी भी न्यूमेरिकल में या किसी भी टॉपिक को समझने में कोई भी दिक्कत आ रही है तो कमेंट बॉक्स में उस टॉपिक का नेम आप लिख सकते हैं, उस पर मैं वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। Thank you so much for watching this video. Have a nice day.